वंदे मात्रम जै हिंद जै भारत मैं कवी सौरव जैन सुमन आगामी 3 मार्च 2022 को आप लोगों के शहर शहाजानपुर में अपनी पूरी की पूरी टीम लेकर के आ रहा हूँ उन कवीयों को लेकर के आ रहा हूँ जिनको सुनना निश्चित तोर पर आप लोगों के लिए भी उपलब्दी होगा और उन कवीयों के लिए भी शहाजानपुर में आपका आतिथे लेना एक बड़ी उपलब्दी होगा मेरे साथ जिस कावेरत का मैं संचालन एक सार्थी के रूप में करने वाला हूँ उस कावेरत पर सजने वाले महारती इतने बड़े हैं कि जिनको अगर आप लोग अभी मैं नाम लूँगा तो आप खरेंगे कि वाह ये आप लोगों का स्वभाग ये कि आप उनको सुन रहे हैं डॉक्टर अनामी का जैनंबर वो कवित्री जो किसी भी मंच पर हो तो वो कवी का मंच कविता का मंच स्वयम में पूजिनिय हो जाता है श्रवनिय हो जाता है ऐसी कवित्री डॉक्टर अनामी का जैनंबर मुस्कान शर्मा जी डॉक्टर प्रतीक गुपता जी विनोध पाल जी ये तमाम कवी ये तमाम शायर आप लोगों से मिलने आ रहे हैं तीन मार्च को आदेनिय अनुराग जी का निमंत्रन हम लोगों तक पहुँचा और उसे निमंत्रन का अक्षर शेफ पालन करते हुए हम आप लोगों की शहर शाजहानपूर पहुँच रहे हैं तो बगेर किसी विलंब के आतित्थे के लिए तयार हो जाए और हम लोग पहुच रहे हैं अपनी कविताओं का रसा स्वाधन कराने के लिए आप लोग हमारे आतित्थे के लिए तयार हैं मिल करके उस दिन कविता का अनुष्ठान करेंगे तब तक इन्तजार कीजिए वंदे मातरम जैहिंदी जै भारत